नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है STUDY IAS के चैनल पे। और आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं namami gange. और यहाँ पे आप लोग को बता दूं कि गंगा की अथॉरिटीज़ कम्युनिटी हैं उनके बारे में कि जो भी यहाँ पे गंगा को क्लीन करने के लिए, जो उसका पानी है उसे प्योरीफाई करने के लिए काम कर रहे हैं, कौन से इनिशिएटिव हैं जो कि भारत में लिए गए हैं पानी को साफ़ करने के लिए, गंगा को स्पेसिफिकली साफ़ करने के लिए कितने ज़्यादा वो कैपेबल रहे हैं, क्या स्टेप अभी आगे लिए जाएंगे, तो काफ़ी कुछ आपके साथ मैं डिस्कस करूंगा आज की वीडियो में। आप लोग को दोस्तों क्या करना है, आराम से पूरी वीडियो देखिएगा। कहीं पर अगर कभी भी आपको कोई डाउट होता है पूरी वीडियो में तो आप लोग को तुरंत कमेंट सेक्शन में बताना है और मैं डेफिनेटली बता रहा हूँ आपको, आपके डाउट क्लियर करूँगा। साथ ही दोस्तों, अगर आप लोग को कोई भी आपके पास कोई सजेशन है हमारे लिए या फिर आप कोई कोर्स कोई सीरीज चाहते हैं हमसे, तो अपने सजेशन दीजिए जिससे कि हम लोग उस पर काम कर सकें और आप लोग को जो भी कंटेंट आप चाहते हैं वो प्रोवाइड कर सकें। ओके, चलिए बढ़ते हैं आगे और डिस्कस करते हैं। अब कंटेंट की बात करिए मैंने तो बता दूं, कोई भी कंटेंट नहीं, केवल सिर्फ करंट अफेयर की बात नहीं कर रहा हूं मैं, कोई भी अगर आप लोग का कंटेंट है, आप कहीं पर भी कुछ भी चाहते हैं अगर, तो आप बता सकते हैं हमें। देखिए दोस्तों, आप लोग को बता दूं कि अनअकैडमी पे ऑफर चल रहे हैं। अगर आप लोग हमारा जो कोड है STUDY IAS use करते हैं तो आप लोग को काफ़ी सारे बेनिफिट्स देखने को मिलेंगे। साथ आप लोग के लिए अनअकैडमी लाइट है, कोई भी अगर आप लोग का पर्टिकुलर एरिया है जो कि वीक है तो आप उस अकेले सेक्शन की तैयारी भी कर सकते हैं अनअकैडमी के साथ। हमारे कोड के साथ आपको बेनिफिट्स देखने को मिलेंगे। नए बच्चे स्टार्ट हैं तेरह अप्रैल से, तो जो बच्चे भी इंटरेस्टेड हैं यूपीएससी सीएससी की तैयारी कर रहे हैं वो तैयारी के लिए एनरोल कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों ईएमआई वाली फैसिलिटी भी अवेलेबल है आप लोग के लिए। और दस अप्रैल को यूपीएससी सीएससी कॉम्बैक्ट आप लोग के लिए हो रहा है, तो जो बच्चे इंटरेस्टेड हैं जा सकते हैं, एनरोल कर सकते हैं। एनरोल करते वक्त हमारा जो कोड है STUDY IAS का वो जरूर यूज़ कीजिएगा। गाइडेंस प्रोग्राम आप लोग के लिए लाया गया है दोस्तों, जो कि स्टार्ट हो चुका है, आप जाके देख सकते हैं, बेनिफिट ले सकते हैं। और अनअकैडमी स्टोर है जो कि दोस्तों जयपुर में खुलेगा नौ और दस अप्रैल को। जल्दी जाइए, अपने जो भी फेवरेट एजुकेटर हैं उनसे मिलिए। काफ़ी सारे जो मर्चेंडाइज हैं अनअकैडमी के, ये आपको मिल सकते हैं फ्री में, स्पेशल ऑफर आप लोग को मिल सकता है। तो जो बच्चे आसपास हैं वो जा सकते हैं, विजिट कर सकते हैं साइट पे, एड्रेस आपके सामने लिखा हुआ है। अब देखिए दोस्तों, आप लोग को बता दूं यहाँ पे कि Ministry of Jal Shakti ने लॉन्च करा है digital dashboard for district Ganga communities, okay committees और performance monitoring system under Namami Gange programme. अभी Ministry of Jal Shakti की तरफ से ये काफ़ी बड़ा जो कदम है ये लिया गया है। इसमें क्या होगा दोस्तों, बता दूं आप लोग को कि ये जो पूरा डैशबोर्ड रहेगा ये यहाँ पे मदद करेगा कि जो district Ganga committees हैं वो किस तरीके से लोगों और रिवर के बीच में कनेक्शन को बढ़ा सकती है, इस चीज़ को मेंटेन करेगा with the help of this dashboard.
अगर हम लोग बात करें district Ganga Ganga committee के बारे में, तो इस, इसे कॉन्स्टिट्यूट करा गया है in the district on the Ganga river basin. Okay, और ये एक ऐसा मैकेनिज्म है डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो कि इंश्योर करेगा कि लोगों का पार्टिसिपेशन रहे मैनेजमेंट पर और पॉपुलेशन कम करने के लिए आप कह सकते हैं रिवर गंगा पे या फिर उसकी कोई भी ट्रिब्यूटरीज पर। जो District Ganga Committees है दोस्तों, ये मैंडेट करेगा कि जो प्रॉपर यूटिलाइजेशन है एसेट्स का, जिसे क्रिएट करा गया है अंडर namami gange, मॉनिटर करेंगे ड्रेन को, सेवेज फॉलिंग को, जो भी रिवर गंगा में हो रहा है, उनकी ट्रिब्यूटरीज में जो भी हो रहा है, इन सभी को, और साथ ही साथ क्रिएट करेंगे एक स्ट्रॉन्ग कनेक्शन जो लोग हैं उनका उनके साथ, कि वो लोग भी साथ आएँ और गंगा को साफ करें, गंगा रिवर को साफ करें और एक अच्छा वातावरण जो है डेवलप कर सकें। अगर दोस्तों हम लोग बात करें namami gange के बारे में, तो ये एक प्रोग्राम है जो कि इंटीग्रेटेड कंजर्वेशन मिशन है और जिसे आप कह सकते हैं अप्रूव किया गया है as a flagship programme by the union government June 2014 के अंदर। दो यहाँ पे मेन ऑब्जेक्टिव है दोस्तों। पहला तो ये है कि कैसे हम लोग जो पॉल्यूशन है उसको कम कर सकते हैं, कंजर्वेशन को कैसे आप लोग कह सकते हैं यहाँ पे कर सकते हैं, हमारे जो रिवर गंगा है उसको सही तरीके से हम लोग कैसे यूज़ कर सकते हैं, जो भी हमारे पास एसेट्स हैं उनको, और जो यहाँ पे नेशनल रिवर गंगा है इसको हम लोग कैसे साफ कर सकते हैं, इन सभी पे ये फोकस करेगा। इसे ऑपरेट किया करा जा रहा है under the department of water resources, river development और Ganga rejuvenation ministry of Jal Shakti के द्वारा। ये जो प्रोग्राम है दोस्तों, इसे इंप्लीमेंट करा गया है by the national mission for clean Ganga और उसके जो स्टेट काउंटर पार्ट ऑर्गेनाइजेशन है, जैसे कि स्टेट प्रोग्राम मैनेजमेंट ग्रुप, ये सभी साथ मिलकर आके इस पूरे प्रोग्राम को इंप्लीमेंट करवाएंगे। अगर हम लोग दोस्तों namami gange के बारे में बात करें तो इसे इंप्लीमेंटेशन करा जाएगा wing of Ganga national Ganga council, जो कि सेट करी गई थी 2016 के अंदर, और उसे फिर रिप्लेस करा गया। आपको बता दूं कि उसने रिप्लेस करा था national Ganga river basin authority को। इसके लिए दोस्तों 20,000 करोड़ रुपए लगाए गए हैं, जो कि पूरे तरीके से सेंट्रली फंडेड है। ओके, और इसके अंदर 288 प्रोडक्ट्स आते हैं। मेन पिलर्स के बारे में बात करें किस पे काम किया जाएगा पूरे प्रोग्राम में, तो सेवेज ट्रीटमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया आपका, रिवर फ्रंट डेवलपमेंट होगी, river surface cleaning, biodiversity, afforestation हो गया आपका, public awareness, industrial effluent monitoring हो गया आपका, और गंगा ग्राम। इन सभी आप कह सकते हैं जो मेन काम है इन पे फोकस किया जाएगा और इनके बेसिस पे ही जो पूरा प्रोग्राम है इसे इंप्लीमेंट करा जाएगा। अगर दोस्तों हम लोग और इनिशिएटिव के बारे में बात करें जो कि आपके हो गए गंगा एक्शन प्लान, तो ये पहला रिवर एक्शन प्लान था दोस्तों जिसे लाया गया था Ministry of Environment के द्वारा फॉरेस्ट क्लाइमेट चेंज 1985 में। और मेन यही काम था कि किस तरीके से वाटर क्वालिटी को हम लोग इंप्रूव कर सकते हैं बाय दी इंटरसेप्शन, डाइवर्जन या फिर treatment of domestic sewage. National river conservation plan जो है ये एक एक्सटेंशन है गंगा एक्शन प्लान का। और दोस्तों इसका ये भी एम था कि हम लोग कैसे रिवर गंगा को क्लीन कर सकते हैं under Ganga action plan phase 2। उसके अंदर फेज़ 2 में ही जो गंगा रिवर थी उसे क्लीन करने की बात करी गई थी। ये सबसे पहला प्रोग्राम था जो कि लाया गया था रिवर एक्शन प्लान के अंदर।
फिर दोस्तों आता है आपका national river Ganga basin authority. इसे फॉर्म करा गया था by the government of India in the year 2009 under the section 3 of the environment protection act 1986, और इसने डिक्लेयर करा गया था as the national river of the India. Ganga को इसी ने डिक्लेयर करा था। काफ़ी सारे और भी इनिशिएटिव हैं, जैसे कि क्लीन गंगा फंड 2014 में जिसे फॉर्म करा गया कि हम लोग कैसे गंगा को क्लीन कर सकते हैं। वेस्ट ट्रीटमेंट प्लांट्स हो गए, उन्हें बनाने की बात करी गई। Conservation of biotic diversity of the river, इन सभी के बारे में। फिर आपके होगा भुवन गंगा वेब ऐप, जो कि इंश्योर करता है पब्लिक, आप कह सकते हैं इन्वॉल्वमेंट, मॉनिटर करता है पॉल्यूशन जो भी रिवर गंगा में जा रहा है उसको। और दोस्तों बैन ऑन वेस्ट डिस्पोजल 2017 में नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने बैन करा था disposal of the any waste in Ganga, मतलब गंगा में हम लोग कोई भी डिस्पोजल नहीं फेंक सकते हैं। फिर दोस्तों आप लोग के लिए आता है यहाँ पे गंगा रिवर सिस्टम, ये भी इंपॉर्टेंट आप लोग के लिए। तो बता दूं आपको, हेड वाटर ऑफ द गंगा को कहा जाता है भागीरथ, ओके, जो कि यहाँ पे गंगोत्री ग्लेशियर से आता है और फिर वो अलकनंदा में जाके देवप्रयाग में जुड़ जाता है, जो कि उत्तराखंड में है। हरिद्वार में दोस्तों गंगा इमर्ज होती है, काफ़ी सारे माउंटेन से जो आती है, ओके, माउंटेन प्लेन से उतरते हुए हरिद्वार में वो इमर्ज हो जाती है। और फिर गंगा अपने जितनी भी आप कह सकते हैं ट्रिब्यूटरीज हैं जो कि हिमालय से आती हैं, कुछ यहाँ पे जो मेजर रिवर हैं, यमुना, घाघरा होगी आपकी, गंडक होगी आपकी, कोसी होगी, इन सभी में डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है। ये पूरी चीज़ को हम लोग गंगा रिवर सिस्टम के नाम से जानते हैं। ओके, तो आई होप कि अब आपको सारी अंडरस्टैंडिंग होगी होगी इस टॉपिक के बारे में। लेकिन अगर कोई डाउट अब भी आपके पास है तो आप हमसे पूछ सकते हैं और सजेशन जरूर दीजिएगा, उससे हमें मदद होती है, हम लोग अपना कंटेंट इंप्रूव कर सकते हैं। ओके, तो दोस्तों यही है वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and take care.